हेलो बच्चों, कैसे हैं आप? आशा करती हूँ सब स्वस्थ और खुश होंगे। हमने नदी यहाँ पर कविता का सरलार्थ किया था और अब हम करने जा रहे हैं इसी कविता का अभ्यास कार्य। सबसे पहले आपको अपनी नोटबुक में सुंदर सुंदर हैंडराइटिंग में ये कविता लिखनी है, ठीक है? और उसके बाद हम लिखेंगे इसके शब्द अर्थ। अब देखिए यहाँ पर हमें दिए है, आइए शब्दों के अर्थ जाने। मैं आपको बताना चाहूंगी बच्चों, अगर आप ये शब्द हैं और इनके अर्थ हैं अच्छे से समझना चाहते हैं तो एक छोटी सी आपके लिए एडवाइस है। जो भी आपके सामने शब्द आए उसका आप एक सेंटेंस बना दीजिए अपनी भाषा में बिल्कुल आसान सा, तो वो आपको हमेशा के लिए याद हो जाएगा और इससे आपकी वोकेबलरी और अधिक बढ़ जाएगी। अब पहला वर्ड है हमारे पास जगर मगर। जगर मगर का अर्थ होता है जगमग। अब देखिए जगमग क्या करते हैं, तारे जगमग करते हैं, तो आप ऐसे ही लिख दीजिए कि मुझे आकाश में तारे जगर मगर करते हुए दिख रहे हैं। नेक्स्ट वर्ड है सागर। सागर मतलब समुद्र। समुद्र होता है वो बहुत बड़ा होता है और उसके अंदर बहुत ज्यादा पानी होता है और उसका पानी होता है नमकीन। तो हम वाक्य भी यही बना सकते हैं कि सागर का पानी नमकीन होता है। नेक्स्ट वर्ड है सींच कर। सींच कर मतलब सिंचाई कर कर। अब देखिए इसका एक आसान सा वाक्य बनाते हैं कि किसान अपने खेतों को सींच कर फसल उगाता है। नेक्स्ट है सुस्ताई। सुस्ताई का मतलब होता है आराम किया। अब इसका एक वाक्य आप अपनी सुविधा के अकॉर्डिंग कोई भी बना लीजिए। जैसे अगर मुझे बनाना होता तो मैं बनाती कि मैं अपना गृह कार्य कर कर थोड़ी देर सुस्ताई। अब हम करते हैं कविता से यहाँ पर दिए हुए प्रश्न उत्तर। इसके लिए Ayana आपकी मदद करेगी। चलो फिर शुरू करते हैं। मैं पढ़ती हूँ प्रश्न और Ayana आपको बताएगी इनके उत्तर। नदी अंत में कहाँ पहुंचती है?
नदी अंत में सागर में पहुंचती है।
वेरी गुड, Ayana आपको भी। अगला प्रश्न देखते हैं, फसलों के लिए नदी का क्या महत्व है?
नदी के पानी के द्वारा फसलों की सिंचाई की जाती है।
हाँ, या हम ये भी कह सकते हैं कि नदी के पानी से फसलों को सींचा जाता है। नदी किसमें छिप जाती है बताओ भाई?
नदी करारों में छिप जाती है।
वेरी गुड। नेक्स्ट देखिए, नदी की चाल कहाँ पर तेज और कहाँ धीमी होती है?
नदी की चाल पर्वत पर तेज और मैदान पर धीमी होती है।
वेरी गुड। नेक्स्ट देखिए, नदी फिर से सागर कैसे बन जाती है?
नदी चलते चलते आखिर में जब सागर को पाती है तब वह सागर बन जाती है।
वेरी गुड हम ये भी बोल सकते हैं कि जब नदी बहती हुई अंत में जाकर सागर में मिलेगी तो वह सागर ही बन जाएगी। अब हम करते हैं आपकी बात। आपने कभी नदी, नहर अथवा बहता पानी देखा होगा? उसका वर्णन करें। वैसे तो ये काम आपको अपने अनुसार करना है, लेकिन यहाँ पर मेरी मदद करने जा रही है Ayana. बताइए Ayana,
मैंने नहर में बैठा हुआ पानी देखा है।
उसका वर्णन करो तो थोड़ा बताइए उसके बारे में।
नहर का पानी ठंडा ठंडा साफ और मैं उसमें नहाई भी थी।
नेक्स्ट, नदियां मनुष्य के लिए किस प्रकार उपयोगी हैं? आपस में चर्चा करें। बताओ भी Ayana.
नदी मनुष्य को पानी देती है, वह जिससे वह अपनी फसल उगाता है।
हम्म, जिससे वह और नदियों का पानी हमारे क्या काम आता है?
हम उसे पी भी सकते हैं
हाँ, वेरी गुड। और हमारे सभी कार्यों के लिए जिनके लिए भी पानी की जरूरत होती है वो हमें कहाँ से मिलेगा?
नदी से।
नदियों से। क्या आपने कभी नाव में बैठकर नदी की सैर की है? यदि हाँ तो अपने अनुभव का वर्णन कीजिए।
मैंने नदी में नाव के द्वारा सैर की है। मुझे उसमें बहुत अच्छा लगा। नदी बहुत बड़ी थी और चौड़ी भी थी। मैंने उसमें कई सारी मछलियाँ भी देखी।
वाह, तो अगर आपने भी नदी की सैर की हो तो आप भी अपना अनुभव यहाँ पर लिख सकते हैं, ठीक है?